तो सिधा जैसु वड़ाप्रता ना समू धन्मा आपने भी जरूर अनुभव किया होगा कि जब सरकार किसी एक बर्क के लिए किसी एक छोटे से टुकडे के लिए कुछ करती है तो बड़ी उधारवादी कहलाती है उसकी बड़ी प्रसोंसा होते दियों उनके लिए कुछ किया लेकिन महरान हूँ कभी कभी हम देखते हैं कोई सरकार एकाद राज्य के लिए कुछ कर ले कुछ राज्य की भलाई काओ कोई काम करते हैं तो भी भावाई हो जाती है लेकिन जब सरकार सब के लिए करती है हर नागरी के लिए करती हैं हर राज्य के लिए करती हैं तो उसे उत्रा महत्व नहीं दिया जाता जिसका कभी कभी उसका जिक्र तक नहीं होता है सरकार की योजनाओं किसे कैसे हर वर्क का हर राज का समान रुप से भला हो रहा है इस पर उतना ध्यान नहीं दिया जाता है पिछले साथ वर्षों में हमने बिना भेदभाव के बिना पश्पात के विकास के हैं हर व्यक्ति हर वर्क और देश के हर कौने तक पहुचाने का प्रयास किया है इस साल पंदरा अगस को मैंने गरीब कल्यान से जुड़ी योजनाओं के सेच्चुरेशन की बाद कहीं और इसके लिए हम मिशन मोड पर जुटे भी हैं सर्वजन हिताए सर्वजन सुखाए इस मंत्र को लेकर के कार करने का हमारा प्रयास है आज इसने देश के तस्विर कैसे बदली हैं यह हमें हाल के नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे रिपोर्ट में भी दिखाई देता है इस रिपोर्ट के बहुत से तथ्या इस बात को सिद्ध करते हैं कि जब नेक नियत के साथ काम किया जाएं सही दिशा में आगे बढ़ा जाएं और सारी शक्ती जुटा कर लक्ष को प्राप्त करने का प्रयास किया जाएं तो सुखत परणाम अवश्च आते हैं जेंडर इक्वैलिटी की बात करें तब पुरुषों की तुलना में बेटियों के संख्या बढ़ रही हैं गर्भवती महिलाओं का अस्पताल में डिलिवरे की जादा आउसार उप्लद्ध हो रहे हैं इस विजह से माता मृत्युदर शिशु मृत्युदर पर कम हो रही हैं और भी बहुत सार इंडिकेटर ऐसे हैं जिस पर हम एक देश के रूप में बहुत अच्छा कर रहे हैं इन सभी इंडिकेटर्स में हर परसंटेज पॉइंट की बढ़ोतरी सिर्फ एक आंकड़ा भर नहीं है कि करोडों भारतियों को मिल रहें उनके हक का प्रमार है यह बहुत आवशक है कि जनकल्याड से जूड़ी योजनाओं का पूरा लाग लोगों को मिले इंफ्रस्ट्रक्टर से जूड़ी परियोजना हो समय पर पूरी हो किसी भी कारण से हुई अनावशक देरी नागरीक को उसके हक से बंचित रखती है मैं गुजरात का रहने वाला हूँ तो मैं सरदार थरोड डेम का उदान देना चाहता हूँ सरदार वल्डभाई पटेल ने मान नर्वदा पर इस तरह के डेम का सपना देखा था पंडित नहरू ने इसका सिलानयास किया था लेकिन ये परियोजना दसतों तक अप प्रचार में फसी रही परियावन के नाम पर चले अंदोलन में फसी रही नहयाले तक इसमें निरने लेने में हिच्की चाते रहे वर्ल बैंक ने भी इसके लिए पैसे देने से मना कर दिया था लेकिन उसी नर्वदा के पानी से कच्छ में जो विकास हुआ विकास का कार्य हुआ आज हिंदुस्तान के तेज गती से आगे बढ़ रहे डिस्ट्रिक में कच्छ जिला है कच्छ को इस एक प्रकार के रिगिस्थान जथा इलाका है तेज गती से विक्सित होने वाले छेत्रों उसकी जगा बन गई है कभी रिगिस्थान के रूप में जाने जाने वाला कच्छ पलायन के लिए पहचान जाने वाला कच्छ आज एग्रो एक्षपोर्ट की वज़े से अपनी पहचान बना रहा है इससे बड़ा ग्रीन एवर्ड और क्या हो सकता है माननी है भारत के लिए और विश्व के अनेक देशों के लिए हमारी अनेक पीडियों के लिए उपनिवेशबाद की बेडियों में जक्ड़े हुए जीना एक मजबूरी थी भारत की आज़ादी के समय से पूरे विश्व में एक पोस्ट कॉरोलियन कालखन की शुरुवात हुई अनेकों देश आज़ाद हुए आज पूरे विश्व में कोई भी ऐसा देश नहीं है जो प्रकट रूप से किसी अन्य देश के उपनिवेश के रूप में एक्जिस्ट करता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि उपनिवेश उपनिवेशवादी मानसिक्ता कोलोनियल मैंडसेट समाप्त हो गया है हम देख रहे हैं कि हम आज़िकता अनेक विक्तियों को जन्म दे रही है इसका सबसे सपस्ट हो दारण हमें विकास इल्देशों की विकास यात्राओं में आ रही बाधाओं में दिखाई देता है जिन साधनों से जिन मारगों पर चलते हुए विक्षित विश्व आज के मुकाम पर पहुँचा है आज वही साधन वही मारग विकासिल देशों के लिए बंद करने के लिए प्रयास किये जाते है पिछले दश्रकों में इसके लिए अलग-अलग प्रकार की शबदावली का जाल रचाया जाता है लेकिन उद्देश एकी रहा है विकासिल देशों की प्रगती को रोकना आज कल हम देखते हैं कि परियावरान के विशे को भी इसी काम के लिए हाईजेक करने का प्रयास हो रहा है कुछ सब्सक्ता पहले हमने कोग 26 समीट में इसका जीवन्त उधान देखा है अगर एप्सोल्यूट्री एप्सोल्यूट्री एप्सोल्यूट्रीव एमिशन की बात करें तो विक्सित देशों ने मिलकर अठारा सो पचास से अब तक 1850 से अब तक भारत से पंदरा गुना अधिक उत्सरजन किया है अगर हम पर केपिटा बेजिस की बात करें तो भी विक्सित देशों ने भारत के मुकामले पंदरा गुना अधिक उत्सरजन किया है अमेरिका और यूरियोपिय संग ने मिलकर भारत की तुलना में ग्यारा गुना अधिक एप्सोल्यूट्री एमिशन किया है इसमें भी पर केपिटा बेजिस को अधार बनाए तो अमेरिका और यूरियोपिय संग ने भारत की तुलना में बीस गुना अधिक उत्सरजन किया है फिर भी आज और हमें गर्व है भारत जिसकी सभेतार संस्कृति में ही प्रकृति के साथ जीने की प्रवृत्ति हैं जहां पत्थरों में पैड़ों में प्रकृति के कंकं में जहां पवध्य में भी परमात्मा देखा जाता है उसका स्वरूप देखा जाता है जहां धर्ति को मा के रूप में पूजा जाता है उस भारत को परियावरन समरक्षन के उपदेश सुनाए जाते हैं और हमारे लिए ये मुल्य सिर्फ किताबी नहीं है किताबी बाते नहीं है आज भारत में लायन टाइगर डॉल्फिन आदी की सं मानकों में नगाता सुधार हो रहा है भारत में वन खेत्र बढ़ रहा है भारत में डिग्रेडेल लेंड का सुधार हो रहा है गाडियों के इंद्रम के मानकों को हमने छेष्चा से बढ़ाया है हर प्रकार के दिन्योबल एनरजी उस खेत्र में हम विश्व के अग्रणी द को समय से पहले प्राप्त करने की और अग्रसर अगर कोई है तो एक मात्र हिंदुस्तान है जी ट्विंटी देशों के समूओं में अच्छे से अच्छा काम करने वाला कोई देश हैं दुनिया ने माना है को हिंदुस्तान है और फिर भी ऐसे भारत पर परियावरण के नाम पर बाती बाती के दबाव बनाए जाते हैं यह सब उपनिवेश्वाद मानसिक्ता का ही परणाम है लेकिन दुर्भाग यह है कि हमारे देश में भी ऐसी ही मानसिक्ता के चलते अपने ही देश के विकास में रोड़े अटकाई जाते हैं कभ तो कभी किसी और चीज का सहारा लेता है हमारे देश की परिस्थितिया हमारे युवाओं के आकांशाए सपनों को बीना जाने समझे बहुत सी बाब दूसरे देशों के बेंचमार्क पर भारत को तोलने का प्रयास होता है और इसकी आड़ में विकास के रास्ते बंद करे की कोशिश होती है इसका नुक्सान ये जो करते हैं ऐसे लोगों को भुगतना नहीं पढ़ता है इसका नुक्सान भुगतना पढ़ता है उस मा को जिसका बच्चा बिजली प्लांस थापी नहोंने के कारण पढ़ने नहीं पाता इसका नुक्सान भुग्यता पड़ता है उस पीता को जो रुके हुए सड़क प्रोजेक के कारण अपने संतान को समय पर अस्पताल नहीं पहुचा पाता